हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का YOGI Employee Helpline पे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जब आप बैंक से कोई भी प्रकार का लोन लेते हैं तो उस पर stamp duty क्यों लगती है और अलग-अलग स्टेट्स में वो stamp duty कितनी है, इसके बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे 95% व्यूअर्स ऐसे हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है। तो बिना समय गंवाए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हम इस वीडियो में ये जानने का प्रयास करेंगे कि when you took out a loan you may be required to pay stamp duty on the loan agreement, यानी कि आपको लोन agreement पर stamp duty क्यों देनी पड़ती है। This is a tax that is imposed by the government and it designed to ensure that all legal documents are properly stamped and recorded. ये ड्यूटी ली इसलिए जाती है ताकि आप जब भी लोन लो तो उसमें जो लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं वो रिकॉर्डेड रहे और वो उनकी स्टेटस वो है लीगल हो जाए, इसलिए सरकार आपसे stamp duty लेती है। और ये जो सारी स्टाम्प ड्यूटीज़ हैं वो ली किसके द्वारा जाती है वो हम नीचे देखने का प्रयास करेंगे। फिर देखिए आप stamp duty होती क्या है। Stamp duty is a tax that is levied on certain legal documents including loan agreements. तो जो भी लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं उन पे आप देखते हैं कि प्रॉपर्टीज़ में भी जो भी डॉक्यूमेंट्स काम में लिए जाते हैं सबके ऊपर स्टाम्प ड्यूटीज़ लगती है। तो वैसा ही ये है कि जैसे stamp duty आप पे करते हैं तो वो डॉक्यूमेंट है वो लीगलाइज हो जाता है और उसके थ्रू उस डॉक्यूमेंट की जो लीगल वैलिडिटी है वो इम्प्रूव होती है। अब देखिए कि जो कैलकुलेट कैसे किया जाता है stamp duty को, तो the amount of stamp duty payable on the loan agreements will depend on the amount of the loan. In general stamp duty is calculated as a percentage of the loan amount, यानी कि जितना भी आपका लोन अमाउंट होता है उसका कुछ परसेंटेज जो है वो लोन ये stamp duty के रूप में लिया जाता है। अब ये जो है वो सब्जेक्ट है जो स्टेट गवर्नमेंट्स के अंडर आता है, यानी जो stamp duty है वो स्टेट गवर्नमेंट लेती है। तो भारत में जितने भी स्टाम्प स्टेट है अलग-अलग उन सब की stamp duty की परसेंटेज अलग-अलग है। हम वो आगे के वीडियो में देखेंगे कि कौन सी स्टेट में कितनी ड्यूटी लगती है। The exact percentage will be vary depending on the state and territory in which the loan is being taken out. It is important to note that stamp duty is a one off payment and is paid at the time of the loan agreement is signed. यानी कि आप जब भी लोन agreement साइन करोगे तब ये आपको ड्यूटी देनी पड़ती है। फिर आप देखोगे तो यहाँ पे कब देनी पड़ती है, तो it's mean that you will need to pay the stamp duty before you receive the loan funds, यानी जब भी लोन का पैसा आएगा आपके अकाउंट में उससे पहले आपको ये stamp duty देनी पड़ती है। तो इन प्रैक्टिकल जब आप देखते हैं तो बैंक क्या करती है, जब भी आप personal loan या home loan वगैरह लेने जाते हैं तो जो उसका जो अमाउंट है, मान लीजिए कि दो लाख रुपए का आप personal loan ले रहे हैं तो उसका कुछ परसेंटेज फिक्स होता है। जैसे rajasthan में आप देखेंगे तो zero point two five percent stamp duty लगती है, तो दो लाख का zero point two five percentage यानी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के स्टाम्प आपको ला के देने होते हैं। ये जो स्टाम्प आप ला के देते हैं ये खाली स्टाम्प होते हैं और वो आप वहाँ जा बैंक में सबमिट करते हैं ताकि जो आपका agreement है, loan agreement, वो लीगलाइज स्टेटस में आ जाए। जैसे कि अब बहुत सारे स्टेट्स हैं तो अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग है, तो आप क्या करेंगे, सिंपली जिस भी स्टेट के आपको stamp duty जाननी है बैंकिंग डॉक्यूमेंट्स पे, तो आप नॉर्मली गूगल में जाके आप सर्च करेंगे कि stamp duty on loan agreement in, अब जो भी स्टेट है वो आप लिख दीजिए और उससे आपके जो परसेंटेज है वो आ जाएंगे। यहाँ मैं कुछ स्टेट की बात करूँगा, जैसे maharashtra की है तो maharashtra में ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट की stamp duty लगती है और मिनिमम जो है वो सौ, सौ रुपये का स्टाम्प आपको लगाना पड़ेगा, यानी मिनिमम सौ है और बाकी जो है वो दस लाख तक के लोन के लिए ज़ीरो पॉइंट एक परसेंट की आपको stamp duty देनी पड़ती है। वैसे ही अगर हम Delhi की बात करें तो हंड्रेड रुपीज़ है फिक्स रखी गई है, यानी आप कितना भी लोन लेते हैं, कोई भी लोन लेते हैं तो बैंक गारंटी के रूप में जो भी लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं उसके लिए केवल सौ रुपये ही आपसे stamp duty के रूप में लिए जाते हैं। वैसे अगर आप bihar की बात करें तो टू हंड्रेड रुपीज़ जो है रखी गई है। ऐसे कैसे अगर एक दो बड़े स्टेट्स की और बात करें तो आप देखेंगे यूपी में two point zero point two five percent है। rajasthan में मैंने आपको बता दिया था कि ये rajasthan में भी zero point two five percent ही है। लेकिन यूपी में एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि मिनिमम पाँच सौ तो है ही है, मतलब इससे नीचे नहीं होगी। और वैसे लोन का zero point two five percent है, यानी आप एक लाख का लोन लोगे तो भी पाँच सौ रुपये तो लगेंगे ही, दो लाख का लोगे तो zero point two five percent यानी पाँच सौ लगेंगे, फिर तीन लाख का लोगे तो उससे फिर वो ज़्यादा बढ़ते जाएगा। तो मिनिमम पाँच सौ है और ऐसे zero point two five percent है। और हम लास्ट बात कर लेते हैं एमपी की, तो, तो यहाँ भी zero point two five percent ही है और मिनिमम यहाँ भी पाँच सौ रुपये है। इस, इस, इन सब चीज़ों के अलावा मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये जो stamp duty आप किसी भी लोन के ऊपर देते हैं, वो stamp duty को आप एट्टी सी के अंदर जब आप income tax return भरते हैं तो एट्टी सी में उसको, उसका एग्जाम्पशन आप ले सकते हैं डेढ़ लाख की लिमिट के अंदर। तो ये था आज का वीडियो। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहें। Thank you.